अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Asma vlog। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करती हूँ सभी ठीक ठाक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो फ्रेंड्स, हम लोग आज जा रहे हैं बाहर और बाहर हम लोग कहाँ जा रहे हैं?
गाइस हम बाहर जा रहे हैं रेस्टोरेंट।
रेस्टोरेंट जा रहे हैं हम लोग आज, क्योंकि ईद के मौके पर हमने काफ़ी दिन से जो है ना नॉन वेज नॉन वेज खा रहे हैं और आज जो है वेज खाने का मन है और वेज जो है घर में बनाते रहते हैं और आज हुमायूं की छुट्टी भी है, तो इसलिए बस बच्चों ने बोला कि आज हमें बाहर ले चलो। काफ़ी काफ़ी दिन नहीं मतलब काफ़ी दिन से ये जो है ना नॉन वेज खा रहे हैं, तो आज हम जो है वेज खाने जा रहे हैं बाहर और जाएंगे अपने वही वाले फेवरेट वाले रेस्टोरेंट में जहाँ हम अक्सर जाते रहते हैं और जहाँ मैंने पिछली वीडियो में वो आ, मतलब और बहुत सारी वीडियो में डाला है मैंने वो रेस्टोरेंट। अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी होगी तो मैं उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी और आप देख लेना कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं। तो चलें फिर। हाँ तो फ्रेंड्स, हम लोग पहुंच गए हैं रेस्टोरेंट में और हाँ हम लोग आए हैं ऑटो से, क्योंकि ये जो है ना हमारे घर से काफ़ी दूर है और इसलिए जो है हम लोग आए हैं ऑटो से। और मेरे पीछे आप देख रहे होंगे मेरी पूरी सेना चल रही है। <laughs> तो चलो फिर मैं आपको बैक कैमरे से दिखाती हूँ यहाँ पर।
और फाइनली हम जो है रेस्टोरेंट पहुँच चुके हैं जहाँ हमें आना था। और यहाँ जो है बाहर एक चौकीदार या मतलब गेट खोलने वाला जो भी है मतलब ये खड़ा होता है। और यहाँ देखिए कितना प्यारा रेस्टोरेंट है और हम लोग जो है यहाँ बैठे हुए वेट कर रहे हैं कि वेटर आएगा तो हमें जो है जब हम ऑर्डर करेंगे। लेकिन हमें यहाँ जब थोड़ी देर बाद पता चला कि यहाँ जो है वेटर नहीं है, लेकिन हम पहले काफ़ी बार जा चुके हैं यहाँ पर, तो यहाँ पहले वेटर हुआ करते थे तो वही ला कर देते थे सब सामान। लेकिन अब जो है यहाँ पर सेल्फ सर्विस कर दी है तो यहाँ पर जो है हमें खुद ही लाना पड़ेगा। तो फिर मैं जो है यहाँ पर जाकर मेन्यू लेकर आए। मेन्यू में फिर हमने देखा कि क्या हमें मतलब लेना है क्या नहीं लेना है। और यहाँ जो है टीवी चल रहा था सामने और यहाँ मैच आ रहा था, तो सभी यहाँ जो है मैच में लगे हुए थे और हुमायूं भी जो है मैच में देख रहे थे। अच्छा, यहाँ जो है मैं मेन्यू लेकर आई थी ना, तो मेन्यू में मैं यहाँ हुमायूं से पूछ रही थी कि क्या खाना है क्या लेकर आऊँ, तो बस हम लोग यही बात कर रहे थे कि क्या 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 खाना है, बच्चों को क्या खाना है और क्या लेना चाहिए क्या नहीं लेना चाहिए। और फिर जो है मैं यहाँ पर रिसेप्शन पे गई, यहाँ से जो है बिल बनवाया जो जो हमें चाहिए था ना, तो उन सब चीज़ों का आ, मैंने यहाँ बिल बनवाया। फिर उसके बाद जो है यहाँ मैंने और आ, मतलब एक एक साइड बिल बनता है और एक साइड जो है ना हमें सामान मिलता है, जो हमें हमने ऑर्डर किया होता है ना वो सामान लेना होता है। तो यहाँ से जो है मैं ये सामान ले लेकर आ रही थी, क्योंकि यहाँ जो है अभी सेल्फ सर्विस हो गई है, लेकिन पहले जो है यहाँ बहुत अच्छा हिसाब था कि आराम से जाकर बैठ जाओ और वेटर जो है सभी कुछ लाते थे, आपको जो भी खाना है उनको बोल दो और वो जो है आपके आगे मतलब खाने पीने का सभी कुछ जो भी आपने खाना है ना लाकर रख देते थे।
और बैठे बैठे आराम से आपको यहाँ आसानी से मिल जाता था। लेकिन अब जो है यहाँ सेल्फ सर्विस है तो खुद ही जाना पड़ रहा था मेरे को लेने के लिए। जो भी हम लोग खाना, हम लोगों को खाना था ना तो वो सभी कुछ लेने के लिए मुझे खुद ही जाना पड़ रहा था। और ऐसे ही बस दो तीन चक्कर और अयान जो है मेरे साथ साथ ही लगा रहता है हमेशा ही। मैं कहीं भी जाती हूँ, कुछ भी करती हूँ, हमेशा अयान मेरे साथ साथ ही लगा रहता है। और यहाँ जो है मैं सभी सामान लेकर आ गई थी और आप देख सकते हैं खाने में जो है लच्छा पराठा है और वेज सब्ज़ी है ये, क्योंकि चिकन खा खा, ओ सॉरी चिकन कह रही हूँ यार गोश्त खा कर है ना थोड़ा सा बोर से हो गए थे तो अब वेज खाने का मन था ना तो इसलिए हम लोग वेज रेस्टोरेंट में आए थे। अच्छा मिसबा जो है बिल्कुल सामने वाली सीट पर बैठ गई थी तो इसलिए थोड़ा मेरा हाथ नहीं पड़ रहा था उसको खिलाने के लिए और मैं इसी तरह से उसको खिला पा रही थी। और यहाँ के जो है ना छोले भटूरे बड़े फ़ेमस हैं तो खाने के में मैं लाई थी छोले भटूरे, डोसा और आ, क्या कहते हैं लच्छा पराठा था और वेज सब्ज़ी थी, मिक्स वेज सब्ज़ी और चाउमीन थी। तो यही सारी चीज़ें जो है मैं खाने पीने की लेकर आई थी। और हमने जो है सबसे पहले छोले भटूरे खाए, छोले भटूरे ठंडे होने के बाद जो है ना अच्छे नहीं लगते। और यहाँ मैं जो है एक दूसरी प्लेट में जो यहाँ मतलब दूसरी प्लेट में जो है ना आधी कर रही थी, इसमें से चाउमीन आधी हुमायूं को दे रही थी कि ये तुम लोग खा लो, ये हम लोग खा लेते हैं। और यहाँ जो है मिसबा को मैंने अपने पास बुला लिया था क्योंकि मेरा हाथ जो है ना काफ़ी दूर पड़ रहा था और मिसबा ठीक से खा नहीं पा रही थी। तो यहाँ भी मैं देख सकते हैं आप मिसबा को जो है खाना खिला रही हूँ, क्योंकि मिसबा को जो है, मिसबा जो है खुद अच्छे से खा नहीं पाती है, अभी छोटी थोड़ी छोटी है तो इसलिए मैं इसको खाना खिला रही हूँ। अच्छा यहाँ जो है हम लोगों ने खाना पीना सब कुछ खा लिया है, डोसा भी खा लिया है। यहाँ पर प्लेटें आप देख सकते हैं बिल्कुल फिनिश हो चुके हैं, छोले भटूरे खा चुके हैं, थोड़ी सी वेज सब्ज़ी बच गई थी यहाँ पर, बट कोई बात नहीं। तो यहाँ जो है हमने सभी कुछ खाने के बाद जो है हाथ हमने टिश्यू पेपर मिले हमें यहाँ से, तो टिश्यू से हम लोग जो है हाथ साफ़ कर रहे हैं। और अयान के हाथ जो है बहुत, अयान को आदत है हाथ धो मतलब दो तीन बार घर में भी धोता रहता है, तो यहाँ भी वो वैसे ही कर रहा है, दो तीन बार हाथ धो रहा है और साफ़ कर रहा है, सॉरी। और यहाँ जो है मैं रेस्टोरेंट से खाना पीना सब कुछ खाकर जो है बाहर निकल रही थी। और ये जो है बहुत बड़ा रेस्टोरेंट है, मैंने आपको दिखाया है और ये मेरा फेवरेट जगह है, यहाँ मुझे खाना खाना बहुत पसंद है। तो मुझे कभी मौका मिलता है खाना खा, बाहर खाना खाने का तो मैं यहीं जाती हूँ। और बिल्कुल रेस्टोरेंट के बाहर ही ये पान वाले भैया बैठते हैं, तो हम लोग जब भी इधर जाते हैं ना तो इनसे पान ज़रूर खाते हैं। और इनके पास फायर पान, चॉकलेट पान, मतलब हर तरह के पान होते हैं। तो यहाँ पर जो है बच्चे और मैं यहाँ से इन भैया से पान ज़रूर लेते हैं और हम लोग यहाँ पर काफ़ी बार जा चुके हैं। लेकिन अब जब लास्ट टाइम मतलब यहाँ गए थे ना अभी तो हमें ये नहीं पता था कि अब यहाँ जो है वेटर की सर्विस नहीं है, यहाँ पर सेल्फ सर्विस हो गई है। ये बात हमें मालूम नहीं थी। तो बट कोई बात नहीं, खाना वाना जो है यहाँ का खाना पीना सब जो है बहुत अच्छा होता है और कुछ ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं होता है कि लाओ बहुत ज़्यादा महंगा है, नॉर्मल होता है। और फिर यहाँ जो है ये भैया जो है बिल्कुल रेस्टोरेंट के बिल्कुल बाहर ही लगाते हैं। तो यहाँ से हम लोग जो है पान ज़रूर खाते हैं और इनका पान भी जो है बहुत अच्छा होता है। आप यहाँ से आ, कोई सा भी पान ले सकते हैं, मीठा पान या चॉकलेट पान, फायर पान, कोई भी पान आप लोग खा सकते हैं। और इनका पान भी जो है काफ़ी अच्छा होता है, यम्मी यम्मी होता है।
हाँ तो फ्रेंड्स, खाना पीना सब हो गया यहाँ पर हमारा और हमने जो है काफ़ी कुछ खा लिया और पेट भर गया। और बाहर निकलने के बाद आपने देखा हमने पान वान सब खा लिया और बस घर के लिए निकल रहे हैं यहाँ से। लेकिन बट अभी हमें यहाँ काफ़ी सोखता है क्योंकि अभी जो है रात के रात के
हम्म रात के ग्यारह बजे।
ग्यारह बज चुके हैं और यहाँ से जो है ना कोई कन्वेंस नहीं है। तो हम देखेंगे कोई कन्वेंस हमें मिल जाती है तो अभी थोड़ा सा यहाँ पर वेट करेंगे और फिर उसके लिए, उसके बाद घर के लिए निकलेंगे और
और यहाँ जो है आप देख सकते हैं पूरे रोड पर कितना सोफ्ता है मतलब कारें आ रही जा रही हैं। इधर भी देखिए, इधर भी कोई भी नहीं है क्योंकि न्यू दिल्ली का इलाका है तो यहाँ पर कोई नहीं। और फाइनली हमें जो है एक ऑटो मिली थी पूरी सड़क पर और अल्लाह का शुक्र एहसान से एक ऑटो मिली। काफ़ी देर वेट करने के बाद उस ऑटो का भी पेट्रोल ख़त्म हो गया, किस्मत ही ख़राब थी। तो लेकिन जो है यहाँ ये भैया जो है पेट्रोल पंप पर आए और यहाँ पर आने के बाद इन्होंने अपनी जो ऑटो में है ना पेट्रोल डलवाया, क्योंकि इनकी जो ऑटो थी ना उसमें पेट्रोल कम था और हम लोगों को सबको बाहर खड़ा कर दिया कि बाहर निकल जाओ आप, आप दो मिनट के लिए बाहर खड़े हो जाओ, मुझे जो है ऑटो में पेट्रोल डलवाना है। तो हम लोग जो है फिर सभी लोग बाहर खड़े हो गए और फाइनली इनकी ऑटो में जब पेट्रोल डल गया तो हम लोग जो है साथ खैरियत से अल्लाह का शुक्र एहसान से घर आ गए, वरना वहाँ रोड पर खड़े होने के बाद बहुत डर लग रहा था सच में, क्योंकि बिल्कुल सोफ्ता हो रहा था, पूरी सड़क पर सिर्फ हम ही लोग थे।
हाँ तो फ्रेंड्स सब जगह घूम, अरे घूम घाम के यार खा पी के और सब कुछ जो है खा पी के हम लोग जो है घर आ गए हैं। और मैंने आपको वहाँ दिखाया कितना ज़्यादा सॉफ्ट हो रहा था क्योंकि हमें जो है काफ़ी लेट हो गया था, तो वहाँ से हमें कोई कन्वेंस मिल नहीं रही थी और काफ़ी देर बाद एक ऑटो मिला और तो उसने जो है ना डबल चार्ज करा, यानी कि पैसे उसने ज़्यादा लिए घर आने के, लेकिन कोई बात नहीं, घर आ गए खैर से, बस यही बहुत बड़ी बात है। और मैंने आपके साथ सभी कुछ शेयर किया कि हमने क्या खाया और क्या किया। तो फ्रेंड्स वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को जो है लाइक कर लेना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फिर मिलेंगे आपसे एक न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।